जय श्री हरि Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस Video में हम जानेंगे भोजन करने के नियम। सभी नियमों का पालन तो लगभग संभव नहीं है, लेकिन जिनका किया जा सकता है करना चाहिए। नंबर वन, खाने से पूर्व अन्नपूर्णा माता की स्तुति करके उनका धन्यवाद देते हुए तथा सभी भूखों को भोजन प्राप्त हो ऐसी प्रार्थना करके ही भोजन आरंभ करना चाहिए। नंबर दो, गृहस्थ के लिए प्रातः और साय दो समय ही भोजन करने का विधान है। नंबर तीन, दोनों हाथ, दोनों पैर और मुख इन पांच अंगों को धोकर भोजन करने वाला दीर्घजीवी होता है। नंबर चार, भीगे पैर खाने से आयु में वृद्धि होती है। नंबर पाँच, सूखे पैर जूते पहने हुए खड़े होकर सोते हुए चलते फिरते बिछावन पर बैठकर गोद में रखकर हाथ में लेकर फूटे हुए बर्तन में बाएं हाथ से मंदिर में संध्या के समय या मध्य रात्रि में भोजन नहीं करना चाहिए। रात्रि में भरपेट भोजन नहीं करना चाहिए। रात्रि के समय दही, सत्तू एवं तिल का सेवन नहीं करना चाहिए। हंसते हुए, रोते हुए, बोलते हुए बिना इच्छा के सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण के समय भी भोजन नहीं करना चाहिए। पूर्व दिशा की ओर मुख करके खाना खाने से आयु बढ़ती है। उत्तर दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से आयु तथा धन की प्राप्ति होती है। दक्षिण दिशा की ओर मुख करके खाना खाने से वह भोजन भूत प्रेतों को प्राप्त होता है। पश्चिम की ओर मुख करके भोजन करने से व्यक्ति रोगी होता है। भोजन सदा एकांत में ही करना चाहिए। यदि पत्नी भोजन कर रही है तो उसे देखना नहीं चाहिए। बालक और वृद्ध को भोजन कराने के बाद ही स्वयं भोजन ग्रहण करना चाहिए। बिना स्नान, पूजन, हवन किए भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए। बिना स्नान के जल, दूध, फल और औषधि का सेवन किया जा सकता है। किसी के साथ एक बर्तन में भोजन नहीं करना चाहिए। पत्नी के साथ तो कदापि नहीं। अपना झूठा किसी को ना दें, ना ही स्वयं किसी का झूठा खाएं। कांसे के बर्तन में भोजन करने से आयु, बुद्धि, यश और बल में वृद्धि होती है। याद रहे, रविवार का दिन छोड़ दिया जाए। परोसे हुए अन्न की निंदा ना करें, वह जैसा भी है प्रेम से भोजन कर लेना चाहिए। सत्कार पूर्वक खाए गए अन्न से बल और तेज बढ़ता है। ईर्ष्या, भय, क्रोध, लोभ, राग और द्वेष के समय किया गया भोजन शरीर में विकार उत्पन्न करता है। भोजन में पहले मीठा, बीच में नमकीन एवं खट्टी तथा अंत में कड़वे पदार्थ को ग्रहण करना चाहिए। कोई भी मिष्टान पदार्थ जैसे हलवा, खीर, मालपुआ इत्यादि देवताओं एवं पितरों को अर्पण करके ही खाना चाहिए।
जल, शहद, दूध, दही, घी, खीर, सत्तू को छोड़कर कोई भी पदार्थ संपूर्ण रूप से नहीं खाना चाहिए। बिल्कुल थोड़ा सा थाली में जरूर छोड़ दें। जिससे प्रेम ना हो उसके यहाँ भोजन कभी ना करें। मलमूत्र का वेग होने पर कलह के माहौल में अधिक शोर में पीपल what वृक्ष के नीचे भोजन नहीं करना चाहिए। आधा खाया हुआ फल, मिठाइयाँ आदि पुनः नहीं खानी चाहिए। खाना छोड़कर उठ जाने पर दोबारा भोजन नहीं करना चाहिए। गृहस्थ को बत्तीस ग्रास से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। थोड़ा खाने वाले को आरोग्य, आयु, बल, सुख, सुंदर संतान और सौंदर्य प्राप्त होते हैं। जो ढिंडोरा पीट कर खिलाता हो उसके यहाँ कभी नहीं खाना चाहिए। कुत्ते का छुआ, रसवला स्त्री का परोसा, श्राद्ध का निकाला हुआ बासी, मुंह से फूंक मारकर ठंडा किया हुआ, बाल गिरा हुआ भोजन नहीं खाना चाहिए। कंजूस का, राजा का, चरित्रहीन के हाथ का, शराब बेचने वाले का दिया भोजन कभी नहीं करना चाहिए। भोजन बनाने वाले स्नान करके ही शुद्ध मन से मंत्र जाप करते हुए ही रसोई में भोजन बनाएं और सबसे पहले तीन रोटियां अलग निकाल कर रख दें, गाय की, कुत्ते की और कौवे की। फिर अग्निदेव का भोग लगाकर ही घर वालों को खाना खिलाएं। इसमें से जितने भी नियमों का पालन हो उतना अच्छा है। तो कैसी लगी आपको Video कमेंट सेक्शन में बताएं, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए। Thanks for watching.